विनय बेटा, तुझे इसी दिन के लिए पढ़ाया लिखाया था क्या? अरे कॉलेज में पढ़ाई करके भी तू ये सब्जियां बेचता अच्छा लगता है क्या? देख, पूरा गांव हंस रहा है तुझ पर और मुझ पर भी। लोग हंसते हैं तो हंसने दीजिए बाबा, लेकिन मैं जानता हूं कि मैं क्या कर रहा हूं। अरे पर ये सब्जियां बेचकर क्या हासिल होगा तुझे? तू शहर जाकर कोई नौकरी क्यों नहीं कर लेता? बाबा, शहर जाकर नौकरी करूंगा तो यहां आपका ख्याल कौन रखेगा? और वैसे भी ये कहां लिखा है कि पढ़ाई लिखाई बस शहर जाने के लिए होती है? मैं यहां गांव में रहकर भी बहुत कुछ कर सकता हूं बाबा।
ये है विनय, जो किसी भी हाल में अपने बूढ़े माता पिता को गांव में अकेला छोड़कर शहर जाने को तैयार नहीं था। हालांकि भविष्य को लेकर उसके मन में योजनाएं थीं, लेकिन फिलहाल वो सब्जियां बेचकर ही अपने परिवार का गुजारा चला रहा था। एक तरफ विनय था जो कम संसाधनों में भी बड़े सपने देख रहा था, और दूसरी तरफ थी शालिनी, जो शहर के एक बड़े बिजनेसमैन रायचंद की इकलौती बेटी थी। शालिनी को किसी बात की कमी नहीं थी, लेकिन फिर भी वो खुश नहीं थी।
उफ़, अब इस लड़के में क्या कमी है शालिनी? अगर ऐसे ही सबको रिजेक्ट करती रहोगी तब तो तुम्हारी शादी कभी नहीं हो पाएगी।
तो आप क्या चाहते हैं पापा, मैं किसी से भी शादी कर लूं क्या? इन सब में वो बात नहीं जो मुझे चाहिए।
उफ, पता नहीं कौन सा राजकुमार चाहिए तुम्हें। सुनो, मैं एक हफ्ते के लिए बाहर जा रहा हूं काम के सिलसिले में। मेरे लौटने तक या तो तुम कोई लड़का ढूंढ कर ले आओ, नहीं तो मैं जिसे पसंद करूंगा उसी से शादी करनी होगी तुम्हें।
इतना कहकर शालिनी के पिता वहां से चले गए और शालिनी इस सोच में पड़ गई कि अब वो क्या करे। ये किस्मत का खेल ही था कि अगले ही दिन शालिनी को अपने कॉलेज ट्रिप पर उसी गांव में जाना था जहां विनय रहता था। शालिनी और विनय की मुलाकात अचानक ही हो गई और सीधा साधा विनय शालिनी को एक ही नजर में भा गया। और फिर,
तुम्हारा दिमाग खराब है क्या शालिनी? तुम उस फटीचर से शादी करोगी? मेरे इतने बुरे दिन आ गए हैं क्या जो एक ठेला लगाने वाला अब मेरा दामाद बनेगा?
पापा, वो गरीब तब तक रहेगा जब तक आपका दामाद नहीं बन जाता। मुझसे शादी करने के बाद तो उसके लिए सब कुछ बदल जाएगा ना। पापा, मैंने फैसला कर लिया है, अगर मैं शादी करूंगी तो सिर्फ विनय से, वरना किसी से नहीं। शालिनी के जिद के सामने उसके पिता को झुकना ही पड़ा। विनय ने शादी तो कर ली, लेकिन वो इतना तो समझ गया था कि अब उसके घर में एक बड़ा तूफान आने वाला है जिसका नाम था शालिनी।
देखो शालिनी, मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूं, मैं तुम्हारे साथ शहर जाकर नहीं रह सकता। अगर तुम्हें यहां गांव में रहने में परेशानी है तो तुम्हें मुझसे शादी करनी ही नहीं चाहिए थी।
उफ विनय, मैंने तुमसे बड़ा बेवकूफ नहीं देखा। तुम क्यों यहाँ रहकर हमारी लाइफ बर्बाद करना चाहते हो? मेरे साथ शहर चलो, वहां चलकर मेरे पापा का बिजनेस संभालो और फिर
और फिर फिर जीवन भर तुम्हारा और तुम्हारे पापा का गुलाम बनकर रहूं। माफ करना शालिनी, ये मुझसे नहीं हो पाएगा।
शालिनी को लगा था कि गांव का सीधा साधा विनय शादी के बाद उसके इशारों पर नाचेगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। अब शालिनी अकेले शहर नहीं जा सकती थी और विनय के साथ गांव में उससे रहा नहीं जा रहा था। फिर एक दिन,
देखो शालिनी, माँ ने ये नई साड़ी खरीदी है तुम्हारे लिए। शादी के बाद ये तुम्हारी पहली दिवाली है तो
ओ गॉड विनय, ये लेकर आई है तुम्हारी माँ मेरे लिए। इतना लो ग्रेड कपड़ा तो मेरे घर के नौकर भी ना पहने।
शालिनी, शादी के बाद ये तुम्हारा भी घर है और यहाँ मेरी माँ इसी तरह की साड़ी पहनती है तो अब तुम्हें भी यही पहनने की आदत डाल लेनी चाहिए।
बकवास मत करो विनय, मैं इसे हरगिज नहीं पहनूँगी। सच में, पापा बिल्कुल ठीक कहते थे, तुमसे शादी करना मेरी सबसे बड़ी भूल थी। क्या क्या सोचा था मैंने कि तुम्हें अपने साथ शहर ले जाकर तुम्हारी किस्मत बदल दूँगी, लेकिन तुमने तुमने तो मेरी ज़िंदगी को जहन्नुम बना दिया। लेकिन अब बस बस बहुत हो गया।
मैं भी तुम्हें आखिरी बार बता रहा हूँ शालिनी कि मैं अपने माँ बाप को छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा।
तो फिर ठीक है, मैं अकेली ही चली जाती हूँ। तुम रहो यहाँ पर और करो अपने माँ बाप की जी हुजूरी। शालिनी तय कर चुकी थी। उसने फ़ौरन अपना सामान बांधा और घर से निकल गई। ना तो उसे विनय ने रोका और ना ही शालिनी के पिता रायचंद ने उसे समझाने की कोशिश की। इस तरह पूरा एक साल बीत गया। शालिनी और विनय एक दूसरे से बहुत दूर थे और इस बीच दोनों में से किसी ने भी एक दूसरे से बात तक करने की कोशिश नहीं की। लेकिन सच तो ये था कि शालिनी वाकई विनय से बहुत प्यार करने लगी थी, जिसका एहसास उसे अब विनय से दूर जाकर हो रहा था।
शालिनी, ये क्या? तुम्हारी आँखों में आँसू? ये कैसे हो गया? अब तुम बताओ मुझे, क्या चाहिए तुम्हें?
पापा, मुझे विनय की बहुत याद आ रही है। मुझे उसके पास जाना है।
तो तुम्हें रोका किसने है बेटी? मैं तुमसे कभी कह नहीं पाया, लेकिन सच तो यह है बेटा कि वाकई विनय जैसा लड़का मैं तुम्हारे लिए कभी नहीं ढूंढ पाता। वो लाखों में एक है। उसकी जगह कोई और लड़का होता तो कब का घर जमाई बनने के लिए तैयार हो जाता, लेकिन वो तुम्हारे साथ नहीं आया। यही उसके लायक होने का सबूत है। जाओ बेटा, अपने ससुराल जाकर रहो। वो जैसा भी है, अब तुम्हारा असली घर वही है।
विनय से दूर रहकर शालिनी को अपनी गलती का एहसास हो गया था। ठीक दिवाली के दिन वो अपने ससुराल लौटी और खास बात ये थी कि शालिनी ने इस बार वही साड़ी पहनी हुई थी जो उसकी सास ने उसके लिए पिछली दिवाली पर खरीदी थी। शालिनी को देखकर विनय और उसके माता पिता बहुत खुश हुए। अब दोनों के बीच सारे गिले शिकवे दूर हो चुके थे और दिवाली के दियों की रोशनी में विनय और शालिनी का रिश्ता भी जगमगा रहा था। दिवाली आने वाली थी। लोग उसकी तैयारियों में जुटे हुए थे। कोई पटाखे खरीद रहा था तो कोई दिए। लेकिन उजाले के इस त्योहार के आने के पहले श्याम जी के जीवन में घनघोर अंधेरा छा गया था। अस्पताल के आईसीयू वार्ड के बाहर अपनी पत्नी रेखा के साथ श्याम जी असहाय से खड़े थे। उनकी इकलौती छोटी सी बिटिया राधा अस्पताल के बिस्तर पर लेटी है। वो हर दिन अस्पताल आते और अपनी बिटिया को तिल तिल मरता देखते और कुछ नहीं कर पाते। आज भी जब वो अस्पताल में अपनी पत्नी के साथ आईसीयू के शीशे के बाहर खड़े होकर अपनी बिटिया को देख रहे थे तो उनकी आँखों में आंसुओं का सैलाब था। उनकी बेटी भी उनकी तरफ़ टुकुर टुकुर देखे जा रही थी। उसकी आँखों में आँसू थे।
इतना असहाय, इतना असहाय मैंने कभी महसूस नहीं किया रेखा। मेरी नन्ही सी जान मौत से लड़ रही है, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता उसके लिए।
कुछ मत कहिए जी, कुछ मत कहिए, भगवान ऐसी तकलीफ किसी को ना दे। श्याम जी जमालपुर गांव के पोस्ट ऑफिस में डाकिया हैं। हर दिन अपने झोले में खुशियां और गम लेकर निकल पड़ते हैं अपनी साइकिल से। पूरे गांव में उनकी बहुत ही इज्जत है।
जयप्रकाश जी, ओ जयप्रकाश जी। अरे श्याम जी, आप आज क्या लाए हैं अपने झोले में हमारे लिए?
श्याम जी अपने हाथ में पकड़े लिफाफे को देखते हुए कहते हैं कि
अब रेलवे की ओर से कोई चिट्ठी आई है जयप्रकाश जी।
वो ये बातें कर ही रहे थे कि जयप्रकाश जी का बेटा नंदलाल वहां आ गया। उसने उन दोनों की बातचीत सुन ली थी। उसने श्याम जी के हाथों से लिफाफा लिया और उसे पढ़ने लगा। पढ़ते पढ़ते उसके चेहरे पर चमक आ गई।
बाबूजी, दिल्ली मेट्रो में मेरी नौकरी फाइनल हो गई है, इसी महीने ज्वाइन करना है मुझे।
ये सुनकर जयप्रकाश और श्याम जी बहुत खुश होते हैं। जयप्रकाश जी श्याम जी को रुकने के लिए कहते हैं ताकि वो उन्हें मिठाई खिला सके।
अरे नहीं जयप्रकाश जी, आज नहीं, फिर किसी और दिन। अभी बहुत काम है, बहुत जगह चिट्ठियां डालनी है।
ये कहकर श्याम जी अपनी साइकिल पर सवार होकर किसी दूसरे पते की ओर निकल गए। श्याम जी अपना काम बहुत ही ईमानदारी से करते और हमेशा उनके चेहरे पर एक मुस्कान होती। लेकिन पिछले कई दिनों से श्याम जी बहुत परेशान हैं। वो अपनी परेशानी लोगों में जाहिर नहीं होने देते, लेकिन हर बार उन्हें डॉक्टर की वो बात याद आती है जो कुछ दिनों पहले डॉक्टर ने उनसे कही थी, और वही सोचकर उनका दिल बैठ जाता है।
कोई तो उपाय होगा डॉक्टर साहब। देखिए श्याम जी, मैंने कहा ना, ये एक ऐसी बीमारी है जो लाखों में से किसी एक को होती है। उन लाखों लोगों में से भगवान को मेरी बेटी ही मिली। मेरी मासूम बिटिया ने क्या बिगाड़ा है किसी का। आप धीरज रखिए और सच्चाई का सामना करिए। वैसे मैंने कहा ना, ये बीमारी लाइलाज नहीं है। बड़े अस्पताल में ऑपरेशन के बाद ये बीमारी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। उसमें पैसे कितने खर्च होंगे? पचास लाख रुपए।
श्याम जी ने जैसे ही ये सुना उनके ऊपर बिजली सी गिर गई। राधा उनकी इकलौती बेटी थी। बड़े ही लाड प्यार से वो और उनकी पत्नी मिलकर उसे पाल रहे थे। राधा पढ़ने लिखने में होशियार तो थी ही, वो समझदार भी बहुत थी। हालांकि श्याम जी और उनकी पत्नी रेखा ने राधा को उसकी बीमारी के बारे में कुछ नहीं बताया था, लेकिन उसे अंदाजा लग गया था कि उसे कोई गंभीर बीमारी हो गई है, क्योंकि ना तो वो अब स्कूल जाती थी और ना ही खेलने। सारा दिन वो अस्पताल के बिस्तर पर ही लेटी रहती थी। एक दिन उसने श्याम जी से कहा कि पिताजी, मैं कब खेलने जाऊंगी, कब स्कूल जाऊंगी, कब बाहर घूमने जाऊंगी? पूरा दिन अस्पताल के बिस्तर पर सोए रहना मुझे पसंद नहीं है।
अरे बहुत जल्द बाहर घूमने जाओगे मेरी बच्ची। मैं, तुम और माँ तीनों जाएंगे तुम्हारे साथ, ठीक है?
आप सच बोल रहे हैं ना पिताजी?
और क्या।
पिताजी, मैं मर तो नहीं जाऊंगी ना, क्योंकि मैंने माँ को डॉक्टर साहब से बातचीत के बाद छिप छिप कर रोते देखा है।
अरे, ऐसी बातें भूल कर भी मुँह से नहीं निकालते बेटा। तुम्हारी तबीयत थोड़ी खराब है, थोड़े दिनों में तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी।
श्याम जी ने राधा को कह तो दिया, लेकिन उन्हें पता था कि वो कैसे दर्दनाक हकीकत से गुजर रहे थे। पचास लाख रुपए इतनी बड़ी रकम थी जिसका इंतज़ाम करना श्याम जी जैसे व्यक्ति के लिए लगभग असंभव था। वे इसी चिंता में गले जा रहे थे। एक दिन की बात है, श्याम जी और उनकी पत्नी रेखा बातें कर रहे थे।
हम दोनों अगर खुद को भी बेच दें तो भी पचास लाख रुपए नहीं ला पाएँगे, लेकिन बिना पैसों के कैसे हमारी बेटियाँ ठीक होगी?
भगवान ने कुछ न कुछ तो सोचा ही होगा ना जी।
क्या खाक सोचा है? कभी कभी तो लगता है कि भगवान है ही नहीं। अगर हैं तो हम जैसे लोगों के साथ ऐसा क्यों होता है?
ये हमारी परीक्षा का समय है। भगवान तो है ही, बस वो हमारे धैर्य की आजमाइश करते हैं।
ये कैसी परीक्षा, ये कैसी आजमाइश? अगर कोई बीमारी देनी थी तो मुझे दे देते। मेरी नन्ही सी जान से उनकी क्या दुश्मनी थी?
रेखा जानती थी कि उसके पति अभी बहुत परेशान है, इसीलिए वो चुप रही। लेकिन इस बीच श्याम जी की चिंता का असर उनके काम पर दिखना शुरू हो गया। अरे, आपको हो क्या गया है श्याम जी? पिछले हफ़्ते भी आपने रंजन भैया की चिट्ठी मेरे पते पर डाल दी और आज किशोर जी के मनी ऑर्डर उनके पते पर देने की जगह मुझे दे रहे हैं। श्याम जी ने उस औरत की बात सुनी तो उन्हें बहुत दुख हुआ। इतने सालों से वो चिट्ठी बांट रहे थे, लेकिन आज तक उनसे कोई गलती नहीं हुई थी। उन्होंने उस औरत से माफ़ी मांगी और उसे सही पते पर पहुँचाया। जब वो उसे पहुंचाकर वहाँ से अपनी साइकिल पर आ रहे थे तो उन्हें रास्ते में एक लॉटरी के टिकट बेचने वाले की दुकान दिखी। दुकानदार ने एक बहुत बड़ा सा बैनर अपनी दुकान के बाहर लगा रखा था और ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था।
लॉटरी का टिकट ले लो, लॉटरी का टिकट ले लो। इस दिवाली लक्ष्मी माता खुद आपके द्वार पर आने को हैं तैयार। तो देर क्यों कर रहे हो मेरे यार? लॉटरी का टिकट खरीदो और पहले इनाम में एक करोड़ पाओ। और पहला इनाम ना भी निकला तो दूसरा इनाम पचास लाख का है। तो समय मत गवाओ, सिर्फ़ तीन सौ रुपए खर्च। इस महीने की सत्ताईस तारीख को मालामाल हो जाओ। जी हाँ, सत्ताईस को ही निकलेगा इस लॉटरी का बम्पर इनाम।
श्याम जी उस दुकानदार की बातों को बहुत देर तक गौर से सुनते रहे, फिर वो उसके पास गए।
ये लॉटरी सच में किसी की लगती है क्या? हाँ लगती है ना, क्यों नहीं लगती है? किसकी लगती है? किस्मत वालों की। किस्मत वाला? वो तो मैं नहीं हूँ। अगर होता तो क्या मेरी बेटी के साथ ये सब होता? क्या हो गया चचा, किन ख्यालों में खो गए? ख्यालों वाला पछताता है, टिकट लेने वाला माला माल हो जाता है।
श्याम जी ने दुकानदार की बात का कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उन्होंने टिकट खरीद लिया और अपनी साइकिल पर अस्पताल पहुँच गए। आज आपने बहुत देर कर दी आने में, कहाँ रह गए थे? श्याम जी ने अपनी पत्नी को लॉटरी के टिकट के बारे में बताया।
क्या कहती हो तुम? मेरी लॉटरी लगेगी ना? मेरी बच्ची के इलाज के पैसे मिल जाएँगे ना?
मैं भी तो यही चाहती हूँ, लेकिन किसी का भाग्य खुलना या खराब होना ईश्वर के हाथों में होता है।
मैं तुमसे कोई बहस नहीं करना चाहता और मेरे सामने ईश्वर का नाम मत लो। उसने बहुत दुख दिए हैं मुझे।
ईश्वर दुख नहीं देता जी, ये तो हमारे कर्म होते हैं जिसका फल हमें मिलता है।
सही कहती हो तुम, मैंने और तुमने बहुत पाप किए और शायद मेरी नन्ही सी बेटी ने भी, तभी तो वो बेचारी दर्द में पड़ी है।
आप नाराज ना हो, कर्म पिछले जन्म के भी तो होते हैं। श्याम जी ने अपनी पत्नी की बात का कोई जवाब नहीं दिया। कुछ दिन और बीते। आज सत्ताईस तारीख थी। सुबह से ही श्याम जी का मन बहुत घबरा रहा था। उन्होंने सुबह सुबह एक बुरा सपना भी देख लिया था, जिससे उनका मन आशंकाओं से भर गया था। उस दिन उन्होंने डाकघर से छुट्टी कर ली और अस्पताल पहुंच गए। अस्पताल पहुंचते ही उनकी आशंकाएं सही साबित हुई।
श्याम जी, हम आपको किसी गलतफहमी में नहीं रखना चाहते। आपकी बेटी राधा की हालत दिन प्रतिदिन बिगड़ती चली जा रही है। कब क्या होगा कुछ कहा नहीं जा सकता, इसलिए उसे जल्द से जल्द बड़े अस्पताल ले जाने और उसके ऑपरेशन की तैयारी करिए।
श्याम जी ने अपनी पत्नी को सारी बातें बताई। आज उसकी हिम्मत भी जवाब दे गई। पैसे कितने जरूरी है ना जी, पैसे हो तो आदमी जिंदा रह सकता है और पैसे ना हो तो आदमी की सांसें चली जाती है।
हम धीरे धीरे ये जंग हार रहे हैं रेखा, हार रहे हैं।
वे दोनों बात कर रहे थे कि तभी अस्पताल में जो टीवी लगी हुई थी उसके स्क्रीन पर एक एंकर आता है।
दिवाली की लॉटरी के बम्पर इनाम की आज घोषणा हो गई है। अगर आपने टिकट लिया है तो टीवी स्क्रीन पर आ रहे इन नंबरों से अपने टिकट का नंबर मैच कर लें। एक करोड़ के इनाम के लिए नंबर है सात चार दो एक नौ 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 और पचास लाख के इनाम के लिए नंबर है चार पाँच सात शून्य चार चार पाँच नौ।
श्याम और रेखा की नजर अब तक टीवी स्क्रीन पर नहीं गई थी, लेकिन अचानक श्याम जी की नजर टीवी स्क्रीन पर गई। स्क्रीन पर आ रहे नंबर को देखकर
रेखा, रेखा, ये ये तो मेरी लॉटरी का नंबर है। मुझे मुझे एक करोड़ का इनाम मिला है, एक करोड़ का इनाम मिला है।
आपको कैसे पता कि वो आपका नंबर है? आपके पास तो टिकट भी नहीं है।
मुझे मुझे टिकट का नंबर याद है रेखा, याद है। ये देखो, ये रहा टिकट और ये रहा मेरा नंबर सात चार दो एक नौ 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 नौ।
श्याम जी की लॉटरी निकल गई थी। उनके जीवन की सबसे बड़ी टेंशन दूर हो गई थी। लॉटरी के पैसे से उन्होंने अपनी बेटी राधा का इलाज करवाया। वो बिल्कुल ठीक हो गई। उन्होंने बाकी बचे पचास लाख रुपए अस्पताल में ही दान कर दिए ताकि कल को किसी और राधा की जान बचाई जा सके। कल तक जिस घर को अंधेरा निगलने वाला था वहां आज तेज प्रकाश था। दोस्तों, उम्मीद का दामन कभी न छोड़ें। ईश्वर कैसे आपकी मदद करेगा ये कोई नहीं जानता। हैप्पी दिवाली सभी को।